नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Harender Yadav और आप देख रहे हैं मेरा channel math with Harender Yadav. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम element of mathematics class-10th कर रहे हैं और इसी सीरीज के अंदर हमने एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 4 का सेकंड पार्ट तक फिनिश कर लिया था। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 का थर्ड पार्ट है दोस्तों, x plus three upon x plus two is equal to three x minus seven upon two x minus three. तो देखिए इसको कैसे सोल्व करेंगे। जो टू एक्स माइनस थ्री है इसको हम ऊपर ले जाएंगे, three plus sorry x plus three से मल्टीप्लाई हो जाएगा ये। और यहां से देखिए x प्लस टू जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा किससे, थ्री एक्स माइनस सेवन से। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये इधर चली जाएगी टर्म और ये इधर चली जाएगी इसके पास। तो ये क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी x प्लस थ्री मल्टीप्लाई में टू एक्स माइनस थ्री और उधर चली जाएगी three x minus seven multiply by x plus two, ये आ जाएंगी। अब देखिए इनको मल्टीप्लाई करते हैं, क्या आएगा, ये आएगा टू एक्स स्क्वायर और प्लस में आ जाएगा कितना, ये बन गया सिक्स एक्स और ये बन गया माइनस का थ्री, तो कितना बचेगा, ये बच गया थ्री एक्स के इक्वल। और यहां से आएगा थ्री थ्री जा नाइन, तो माइनस का नाइन, ये आ गया इसका मल्टीप्लाई करने के बाद ये रिजल्ट आ गया। इज इक्वल टू में अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं, कितना आएगा, ये आएगा थ्री एक्स स्क्वायर और उसके बाद आएगा माइनस का सेवन एक्स और ये आएगा सिक्स प्लस का सिक्स एक्स, तो कितना आएगा माइनस का एक्स बच गया। उसके बाद देखिए माइनस का सेवन और फोर कितना हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन, तो माइनस का फोर्टीन ये आएगा। अब क्या करते हैं, इन सबको एक तरफ कर लेते हैं, क्या आएगा थ्री एक्स, इस टू एक्स स्क्वायर को इधर ले आते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर में से माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, ये बचेगा एक्स स्क्वायर के इक्वल। फिर देखिए एक्स का इधर लेके आते हैं इसको, तो कितना आएगा, ये माइनस का थ्री एक्स आएगा और यहाँ पे माइनस का है तो कितना हो गया, माइनस का फोर एक्स हो गया। अब देखिए यहां से माइनस का फोर्टीन है, ये उधर जाकर के प्लस का नाइन होगा, तो माइनस का फोर्टीन प्लस का नाइन कितना बचेगा, यहां से बचेगा माइनस का फाइव इज इक्वल टू में जीरो। अब देखिए अब ये बन गई Quadratic Equation, इसको हम सोल्व करेंगे। देखिए एक्स स्क्वायर को हम एज इट इज लिखते हैं, उसके बाद देखिए हमें दो ऐसे नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लाई तो बने माइनस फाइव के इक्वल और जिनका जब सम करें तो कितना आए माइनस फोर एक्स के इक्वल, ये होना चाहिए। तो क्या बनाए हम, इसको हम कर लेते हैं माइनस फाइव, सॉरी एक प्लस का एक माइनस का, तो यहां से लेते हैं माइनस का फाइव एक्स, हाँ सही है, माइनस का फाइव एक्स एंड प्लस का एक्स, ये ले लेते हैं। देखिए इसको जब सोल्व करेंगे यानी कि इनका सम करेंगे तो आएगा माइनस का फोर एक्स और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर के इक्वल, और माइनस फाइव को हम एज इट इज लिखेंगे इज इक्वल टू में जीरो, ये हो गया। अब यहां से फर्स्ट टू टर्म्स में से कॉमन लेंगे, कितना आएगा एक्स कॉमन आएगा, अंदर कितना बचेगा एक्स माइनस फाइव, ये बचेगा।
अब यहाँ से भी कॉमन लेंगे, कितना लें? प्लस का वन कॉमन लेते हैं, अंदर कितना बचेगा? X minus five is equal to में ज़ीरो। अब देखिए दो टर्म बन गई यहाँ पे, इन दोनों में से यदि कॉमन लें तो क्या कॉमन आएगा? X minus five और अंदर कितना बचेगा? X यहाँ बचेगा और प्लस का वन बचेगा यहाँ, इज इक्वल टू में ज़ीरो। अब देखिए दोनों को कंपेयर कर देते हैं, ज़ीरो के इक्वल रख देते हैं तो क्या आएगा? X minus five is equal to zero और यहाँ से आएगा x plus one is equal to में ज़ीरो। यहाँ से x is equal to बनेगा फाइव के इक्वल और यहाँ से x is equal to बनेगा माइनस वन के इक्वल। तो यहाँ से x की दो वैल्यू निकल गई। अब चलते हैं इसके फोर्थ पार्ट पर। देखिए फोर्थ पार्ट क्या दे रखा है? X माइनस ए अपॉन में x माइनस बी प्लस में x माइनस बी अपॉन में x minus a is equal to में दे रखा है a upon b plus b upon a, ये दिया हुआ है। तो अब इसको सोल्व करते हैं, पहले लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को एक साथ लेके चलेंगे, दोनों को सोल्व करते हैं। देखिए एलसीएम लेना होगा पहले हमें, तो एलसीएम क्या आएगा? एलसीएम आएगा x माइनस बी मल्टीप्लाई में x माइनस ए, ये इसका एलसीएम हो गया। अब देखिए x माइनस ए से तो x माइनस ए कैंसिल हो जाएगा। अब कितना बचा? X माइनस ए बचा और ऊपर भी कितना है? X माइनस ए, यानी कि x माइनस ए का स्क्वायर हो गया, यहाँ से बन जाएगा स्क्वायर। फिर प्लस का साइन है तो प्लस का लगाएँगे। अब यहाँ से देखिए x माइनस ए है उससे x माइनस ए कैंसिल, बच गया कितना? X माइनस बी, ऊपर भी कितना है? X माइनस बी, तो उसका होल स्क्वायर हो गया, x माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया। इज इक्वल टू में देखिए यहाँ भी क्या करेंगे, एलसीएम लेना होगा, क्या आएगा? ए बी, और ऊपर कितना बचेगा? ऊपर देखिए b से b कैंसिल, a बचा तो a से मल्टीप्लाई बाई a क्या बन गया? A स्क्वायर, प्लस में यहाँ से देखिए a से a कैंसिल, बच गया कितना? B, तो b को b से करेंगे तो b स्क्वायर हो गया, ये हो गया। अब देखिए इनको सोल्व कर लेते हैं, नीचे मल्टीप्लाई कर लेते हैं इनको और ऊपर सोल्व कर लेते हैं, कितना आएगा? ऊपर सोल्व करेंगे तो क्या है? X माइनस ए का होल स्क्वायर, इसको खोलेंगे तो कितना आएगा? A स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर और minus two a b, two a x आ गया। और अब देखिए प्लस में इसको भी सोल्व कर लेते कितना आएगा? एक्स स्क्वायर प्लस में b square minus two b x के इक्वल, और अपॉन में कितना आएगा? अपॉन में देखिए इनका मल्टीप्लाई सोल्व कर लेते हैं, कितना आएगा? एक्स स्क्वायर और ये आएगा माइनस का बी एक्स और माइनस का ए एक्स और आ जाएगा प्लस का ए बी, ये आएगा। और इज इक्वल टू में कितना है? इज इक्वल टू में है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर अपॉन में ए बी, ये है। अब क्या आ गया? देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कितना बन गया? टू एक्स स्क्वायर बन गया। अब कितना है? ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, ये तो कांस्टेंट हो गया, इनको हटाओ। पहले लेते हैं एक्स वाई टर्म, तो माइनस का टू ए बी और माइनस का टू ए एक्स और माइनस का टू बी एक्स, इनको एक साथ करते कितना आएगा? देखिए माइनस कॉमन ले लेते हैं और टू भी कॉमन ले लेते दोनों में से, तो कितना आएगा? माइनस का टू कॉमन लिया तो अंदर बचा ए प्लस बी और मल्टीप्लाई में कितना? एक्स, ये लिख दिया हमने।
इतना आ गया इन दोनों में से। X की जो टर्म थी ना, उनको हमने सोल्व किया है तो इतना आ गया। अब कांस्टेंट क्या बचा हुआ है? वो बच गया a square plus b square ये बच गया कांस्टेंट इसको हमने लिख दिया एक साथ, ये लिख दिया। अब नीचे कितना है देखिए, नीचे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखेंगे और यहाँ से देखिए एक्स की जो टर्म है उनको कॉमन लिख करके एक साथ लिख देते हैं। माइनस दोनों में से कॉमन उठाते हैं, जब माइनस कॉमन लेंगे तो अंदर क्या हो जाएगा, ए प्लस बी और मल्टीप्लाई में एक्स और प्लस में क्या आएगा, ए बी और इज इक्वल टू में क्या है देखिए, a square plus b square upon a b, इसको एज इट इज हमने लिख दिया। अब देखिए क्या करना है, अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए ए बी को तो इनमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, इस कंप्लीट टर्म में, इस कंप्लीट इक्वेशन के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा ए बी, और ये जो कंप्लीट इक्वेशन है वो मल्टीप्लाई हो जाएगी a square plus b square के अंदर। तो क्या बनेगा देखिए, यहाँ से ये बनेगा ए बी मल्टीप्लाई कर रहे हैं यहाँ से, तो क्या बनेगा two a b x square बन गया। फिर देखिए इसके साथ करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का two a b into a plus b x ये बनेगा, और इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा प्लस में a b into a square plus b square, ये बन गया। अब उधर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, उधर देखिए ये बनेगा a square plus b square और मल्टीप्लाई में एक्स स्क्वायर, ये बन गया। अब माइनस का देखिए, माइनस का कितना है, ए प्लस बी एक्स है, तो इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा ए प्लस बी और मल्टीप्लाई में यहां कर देता हूं ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर ये आएगा और इंटू में आएगा एक्स, ये आएगा, और प्लस में क्या है ए बी, तो इसके साथ ही मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या आएगा a square plus b square और मल्टीप्लाई में ए बी, ये बन गया। अब देखिए यहां से a square a square plus b square into में ए बी, ये इधर भी है, ए बी इंटू में a square plus b square, same term है, ये कंप्लीट टर्म इधर भी है, सेम है। तो देखिए एक तरफ लेंगे इनको, या तो इसको उधर ले जाएंगे या फिर इसको इधर लेके आएंगे। तो देखिए एक प्लस हो जाएगा और एक माइनस हो जाएगा उधर जाकर के। एक तरफ जब भी करेंगे तो दोनों में से एक प्लस होगा और एक माइनस होगा, इन दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। ये हो गए। अब देखिए क्या करें, अब एक्स स्क्वायर वालों को एक तरफ करते हैं, तो देखिए यहां से एक्स स्क्वायर वाला है ये इस तरफ ले आते हैं इसको भी, तो क्या बनेगा, यहां से बन गया ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर और इंटू में कितना है, इंटू में एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर तो हम कॉमन उठाते, देखिए एक्स स्क्वायर इसमें भी है और ये उधर जाकर किसमें होगा, माइनस में, तो देखिए माइनस का हो जाएगा टू ए बी और कंप्लीट हो गया मल्टीप्लाई में एक्स स्क्वायर के साथ, तो ये क्या बन गया a square plus b square minus two a b into x square, ये बन गया।
अब देखिए x वाले कोएफिशिएंट्स, x के कोएफिशिएंट्स को यानी कि x की जो टर्म्स हैं उनको उठाते हैं। अब देखिए यहाँ कितना है, यहाँ तो है a प्लस बी इंटू में a square plus b square, और इधर कितना है, इधर है ए बी, यानी कि a प्लस बी जो है ना यहाँ भी है और a प्लस बी इसमें भी है, तो a प्लस बी तो हम कॉमन लेते हैं, माइनस का साइन है इधर जाकर के प्लस का बनेगा तो माइनस हम कॉमन उठाते हैं और ले लेते हैं इसके साथ में a प्लस बी जो दोनों के अंदर कॉमन है, तो a प्लस बी हमने लिया। अब देखिए कितना बचा अंदर, अंदर यहां तो बच गया कितना, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, ये बचा। अब ये जो टर्म है देखिए यहां से हमने माइनस कॉमन ले लिया है, तो यहां जो जाकर के उधर प्लस होगी, लेकिन उसमें से जब माइनस कॉमन ले लिया तो माइनस बचेगी, तो माइनस का कितना बनेगा, माइनस का टू ए बी, ये बनेगा ए बी, ठीक है। और ए प्लस बी था वो हमने कॉमन ले लिया था, और बच गया कितना, एक्स, तो एक्स तो दोनों में कॉमन है तो वो मल्टीप्लाई में हमने कर दिया। अब इतना बचा है बस, बाकी वो कैंसिल आउट हो गया। इज इक्वल टू में क्या है, जीरो के इक्वल, ये हो गया। अब ये कितना बन गया, ये देखिए ये कंप्लीट बन गया a square plus b square minus two a b, ये बन गया किसके इक्वल, ये बन गया ए प्लस बी के होल स्क्वायर के इक्वल, इनटू में कितना है एक्स स्क्वायर, और यहां से देखिए माइनस में क्या है, ए प्लस बी है और मल्टीप्लाई में ये क्या बनेगा, a square plus b square minus two a b, ये बनेगा a plus a minus b, sorry ये ए माइनस बी के इक्वल बनेगा, ए प्लस नहीं। यदि ये प्लस होता तो ए प्लस बी बनता, और ये माइनस है तो ये माइनस बना है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा ये, और ये भी कितना बनेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इनटू में आएगा x is equal to में जीरो, इतना बन गया। अब क्या करेंगे, इन दोनों में से हम कॉमन उठाएंगे, ये एक कंप्लीट टर्म है और ये भी एक कंप्लीट टर्म है, इन दोनों में से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, एक तो कॉमन आ रहा है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये कॉमन आ रहा है, साथ में एक्स इसमें भी एक्स इसमें भी, तो एक्स भी कॉमन आ रहा है। अब अंदर कितना बचा, अब अंदर बच गया, यहां तो बचा एक्स और माइनस में कितना बच गया, माइनस में बच गया ए प्लस बी, ये बच गया, ये आ गया इज इक्वल टू में जीरो, ये हो गया। अब क्या करें, अब दोनों को जीरो के इक्वेट कर देते हैं, यानी कि देखिए यहां से आ गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर इंटू में एक्स इज इक्वल टू हो गया जीरो के इक्वल, और यहां से ये बनेगा x minus a plus b is equal to में जीरो। तो यहां से x is equal to क्या बना, ये उधर जाकर के प्लस का बनेगा, तो कितना आ गया ए प्लस बी के इक्वल। एक तो x की वैल्यू आ गई ए प्लस बी, और यहां से क्या आएगी, देखिए x जो मल्टीप्लाई में x के साथ उधर जाकर के डिवाइड में जाएगा, जीरो से डिवाइड करेंगे किसी भी चीज को क्या बनेगा जीरो। तो यहां से x की दो वैल्यू आई, एक तो जीरो आ गया और एक आ गया a प्लस बी के इक्वल। ये था फोर्थ पार्ट। अब चलते हैं इसके फिफ्थ पार्ट पर।
फिफ्थ पार्ट देखिए दोस्तों, four upon x minus three is equal to five upon two x x plus three. और यहाँ कह रहा है कि x जो है ना वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, ना तो ज़ीरो के इक्वल है और ना ही माइनस थ्री अपॉन टू के। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं। क्या करेंगे, फोर अपॉन एक्स लिखेंगे एज इट इज, और जो five upon two x plus three है इसको लेके आएँगे इधर, तो कितना बन जाएगा, माइनस का five upon two x plus three, ये बन गया। और जो माइनस का थ्री है उसको ले जाएँगे उधर, तो ये हो गया प्लस का थ्री, ये बन गया। अब क्या करें, इन दोनों का एलसीएम हमें लेना होगा। तो एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम आएगा x मल्टीप्लाई में टू एक्स प्लस थ्री के इक्वल, ये आएगा। अब देखिए यहाँ से क्या आएगा, x से तो x कैंसिल हो गया, लेकिन टू एक्स प्लस थ्री है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा किसमें, फोर में। फोर टू जा कितना हो गया, एट एक्स के इक्वल आ गया, और प्लस में कितना आएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व के इक्वल, ये आ गया। अब माइनस का साइन है तो माइनस लगाएँगे, और यहाँ देखिए नीचे कितना है टू एक्स प्लस थ्री, वो कैंसिल हो गया, बच गया कितना एक्स। एक्स को फाइव से करेंगे कितना आएगा, फाइव एक्स के इक्वल, इज इक्वल टू में हो गया थ्री। अब देखिए एक्स वालों को सोल्व करेंगे कितना आएगा, प्लस का एट एक्स है और माइनस का फाइव एक्स है, कितना आएगा थ्री एक्स के इक्वल, तो थ्री एक्स हो गया, और प्लस में कितना है ट्वेल्व। और डिवाइड में देखिए इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मल्टीप्लाई होने पे क्या आएगा टू एक्स स्क्वेयर आएगा और प्लस में आएगा three x is equal to में कितना है थ्री। अब ये जो कंप्लीट टर्म है ये चली जाएगी इधर मल्टीप्लाई में थ्री के, तो कितना बनेगा, ये बनेगा थ्री एक्स, ऊपर वाला तो एज इट इज लिखेंगे three x plus twelve is equal to में कितना हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स एक्स स्क्वेयर बन गया और प्लस में नाइन एक्स बन गया। अब क्या करें, देखिए सिक्स एक्स स्क्वायर को इधर रखते हैं तो सिक्स एक्स स्क्वायर इधर ही रहेगा और एक्स वालों को इधर ले आते हैं, एक्स को भी इधर ले आते हैं। देखिए नाइन एक्स है और माइनस में थ्री एक्स कितना बन गया, प्लस का बन गया सिक्स एक्स के इक्वल, ये हो गया। अब माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा उधर जा करके, तो माइनस का ट्वेल्व इज इक्वल टू में जीरो। अब इसको डिवाइड कर लेते हैं किससे, सिक्स से, तो सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आएगा एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स और माइनस में कितना, माइनस में टू इज इक्वल टू में जीरो। अब देखिए हमें दो ऐसी वैल्यू चाहिए जिनका हम मल्टीप्लाई करें तो बने माइनस का टू एक्स स्क्वायर और जब उनको सम करें तो आए प्लस का एक्स के इक्वल। तो क्या वैल्यू ले हम, हम लेंगे प्लस का टू एक्स एंड माइनस का एक्स, ये लेंगे हम, और माइनस का टू एज इट इज लिखेंगे इज इक्वल टू में जीरो। अब फर्स्ट टू टर्म में से कॉमन उठाएँगे तो एक्स आएगा, अंदर बचेगा एक्स प्लस टू, और यहाँ से भी माइनस वन कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा x plus two is equal to में जीरो। अब दो टर्म है, इन दोनों में से क्या कॉमन लें, एक्स प्लस टू हमने कॉमन ले लिया, अंदर कितना बचा एक्स माइनस वन बच गया अंदर।
ठीक है, इज इक्वल टू में ज़ीरो, ये हो गया। अब क्या करें, अब दोनों को इक्वेट कर देते हैं ज़ीरो के। तो यहाँ से देखिए x plus two is equal to में हो गया ज़ीरो के, तो x की वैल्यू क्या आ गई, ये आ गई माइनस टू के इक्वल, x की वैल्यू आ गई माइनस टू के इक्वल। और यहाँ से कितनी आएगी, x minus one is equal to zero, तो यहाँ से x is equal to कितना बनेगा, माइनस माइनस नहीं प्लस का वन, ये इधर जाकर के प्लस हो जाएगा ना, तो प्लस का one, x is equal to one आ गया और माइनस टू आ गया, दो वैल्यू आ गई यहाँ से। अब चलते हैं इसके सिक्स्थ पार्ट पर, क्या दे रखा है, three upon x plus one minus one upon two is equal to two upon three x minus one. और यहाँ से कह रहा है x जो है ना, ना तो इक्वल है माइनस वन के और ना ही वन अपॉन थ्री के। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं, क्या आएगा, यहाँ से पहले तो करते हैं three upon x plus one, ये इधर है, अब इसको ले आते हैं इधर तो आएगा माइनस का टू अपॉन में थ्री एक्स माइनस वन, इतना आएगा। और जो माइनस का वन अपॉन टू है इसको उधर ले जाएँगे तो प्लस का बनेगा, प्लस का वन अपॉन टू, ये बन गया। अब क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम आएगा x प्लस वन मल्टीप्लाई में थ्री एक्स माइनस वन, ये आएगा। और ऊपर कितना आ जाएगा, देखिए x प्लस वन से x प्लस वन कैंसिल, और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं थ्री से, तो कितना आएगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन एक्स आ गया, और माइनस में कितना आएगा, माइनस में थ्री, और जहाँ यहाँ पे माइनस लगा ऑलरेडी तो कितना आएगा, देखिए थ्री एक्स माइनस वन ये तो कैंसिल हो गया, और बच गया कितना, x प्लस वन बच गया। इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू से, माइनस टू से, तो कितना आएगा, माइनस का टू एक्स आएगा और माइनस का टू आएगा, इज इक्वल टू में कितना है, वन अपॉन टू है। अब देखिए क्या करेंगे, ऊपर वाले को सोल्व करेंगे और नीचे वाले को मल्टीप्लाई, तो ऊपर वाले को सोल्व करेंगे क्या आएगा, nine x minus two x कितना, सेवन एक्स के इक्वल, और minus three minus two minus five के इक्वल, और नीचे वालों को मल्टीप्लाई करते हैं कितना आएगा, थ्री एक्स स्क्वेयर आएगा, और ये बन गया three x and minus x कितना आया, ये आया प्लस का टू एक्स, ये आ गया, और माइनस का आया वन, इज इक्वल टू में क्या आएगा, वन अपॉन टू। अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, टू को इससे मल्टीप्लाई करते हैं और ये कंप्लीट टर्म इधर चली जाएगी, कितना आएगा, सेवन एक्स माइनस फाइव तो ऊपर आएगा इधर, और इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा, थ्री एक्स स्क्वेयर प्लस में टू एक्स माइनस वन, ये आएगा। अब यहाँ से क्या करते हैं, इनको एक तरफ करते हैं तो थ्री एक्स स्क्वेयर आ गया और प्लस का टू एक्स है, ये उधर जा करके माइनस का होगा तो माइनस का सेवन है, कितना आएगा, ये आएगा माइनस का फाइव एक्स के इक्वल, माइनस का फाइव है उधर जाकर के प्लस का फाइव बनेगा तो कितना रहेगा, प्लस का फोर बच गया, इज इक्वल टू में जीरो। अब देखिए क्या करना है हमें, हमें दो ऐसी वैल्यू चाहिए जिनका हम मल्टीप्लाई करें तो वो किसके इक्वल आए, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर के इक्वल आए, और जब हम उनका सम करें तो कितना आए, माइनस फाइव एक्स के इक्वल आए।
सॉरी दोस्तों, हमसे एक मिस्टेक हो गई है, यहाँ से हमने टू से मल्टीप्लाई नहीं किया सेवन एक्स माइनस फाइव को। तो देखिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन एक्स माइनस फाइव को तो ये कितना आएगा, टू से मल्टीप्लाई करना होगा हमें। तो ये यहाँ से गलत कर दिया हमने, ये आएगा सेवन टू जा फोर्टीन, ये आएगा फोर्टीन एक्स माइनस टेन और इज इक्वल टू में आएगा three x square plus two x minus one, ये आएगा। अब क्या करें, ये थ्री एक्स स्क्वायर तो एज इट इज आएगा, लेकिन ये जो माइनस फोर्टीन है उधर जा करके, सॉरी प्लस का फोर्टीन है उधर जा करके माइनस का फोर्टीन होगा, और ये कितना बनेगा, माइनस का ट्वेल्व एक्स के इक्वल बन जाएगा। और जो माइनस का टेन है उधर जा करके प्लस का बनेगा, और ये बन गया माइनस का नाइन, नाइन के इक्वल, और इज इक्वल टू में, सॉरी उधर जाकर प्लस है ना, तो प्लस का नाइन आएगा, इज इक्वल टू में जीरो, ये आएगा। अब यहाँ से हम थ्री से डिवाइड कर सकते हैं इसको, तो कितना बनेगा, x square minus four x plus में थ्री। देखिए ये आ गया x square minus four x plus three is equal to zero के। अब देखिए क्या करेंगे, हमें ऐसी दो वैल्यू चाहिए जिनका मल्टीप्लाई आए थ्री एक्स स्क्वायर के इक्वल और उनका सम करें तो आए माइनस का फोर एक्स के इक्वल। तो क्या बनेगी दो वैल्यू, देखिए एक तो आ जाएगी माइनस का थ्री एक्स और दूसरी आ जाएगी माइनस का एक्स, और प्लस में थ्री को हम एज इट इज लिख देंगे इज इक्वल टू में जीरो। अब इन दोनों में से कॉमन क्या लें, एक्स कॉमन ले लिया, अंदर बच गया एक्स माइनस थ्री, ये आ गया। और यहां से क्या कॉमन ले, माइनस वन कॉमन ले लिया, अंदर कितना बच गया x minus three is equal to में जीरो, ये आ गया। अब यहां से क्या आएगा कॉमन इन दोनों में से, एक्स माइनस थ्री आ गया कॉमन, अंदर कितना बचा x minus one is equal to में जीरो। अब इन दोनों को जीरो के इक्वल कर देंगे इक्वेट, तो कितना आएगा x minus three is equal to zero, x minus one is equal to zero. तो यहां से एक्स इज इक्वल टू हो गया थ्री के इक्वल, और यहां से एक्स इज इक्वल टू हो गया किसका, वन के इक्वल। तो यहां से एक्स की दो वैल्यू आ गई वन और थ्री के इक्वल। ये था इसका सिक्स्थ पार्ट। अब चलते हैं इसके सेवंथ पार्ट पर। सेवंथ पार्ट देखिए दोस्तों, one upon x minus one into x minus two plus one upon x minus two into x plus three is equal to two upon three. यहां से देखिए एलसीएम लेंगे, कितना आएगा, एलसीएम आएगा इनका, इस कंप्लीट का एलसीएम ले लेते हैं, कितना आएगा, ये आएगा एक्स माइनस वन मल्टीप्लाई में एक्स माइनस टू और मल्टीप्लाई में आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, ये इसका मल्टीप्लाई, सॉरी इसका एलसीएम आएगा। इसके बाद देखिए x minus one and x minus two, ये तो कैंसिल हो गए, बच गया कितना, एक्स माइनस थ्री, ये आ गया ऊपर एक्स माइनस थ्री, वन से मल्टीप्लाई होकर के। अब प्लस का साइन लगेगा। उसके बाद देखिए क्या करेंगे, x minus one and x minus three, इसको हम कैंसिल करेंगे यहां से, ये कैंसिल हो गया, बच गया कितना, एक्स प्लस वन बच गया, तो ये आ जाएगा यहाँ x, sorry x minus one, x minus one यहाँ आ जाएगा, इज इक्वल टू में लिख देंगे टू अपॉन थ्री, ये लिख दिया।
अब क्या करें, देखिए इनको सोल्व करते हैं, x प्लस का x प्लस का कितना हो गया, टू एक्स के इक्वल और माइनस का फोर, ये हो गया। अपॉन में कितना आएगा, अपॉन में इनको मल्टीप्लाई करेंगे हम। देखिए इसको इससे करते हैं तो कितना आएगा, ये आएगा एक्स स्क्वायर और ये आएगा माइनस का एक्स माइनस का टू एक्स, तो माइनस का थ्री एक्स हो गया और आएगा प्लस का टू, ये आ गया। और मल्टीप्लाई में कर देते हैं एक्स माइनस थ्री से, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है एक्स माइनस थ्री से, इज इक्वल टू में कितना है टू अपॉन थ्री, ये है। तो यहां से कर देते हैं दिस इंप्लाइज दैट ये क्या बनेगा, two x minus four upon में, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं कितना आएगा, ये आएगा एक्स की पावर थ्री एंड माइनस का थ्री एक्स स्क्वेयर प्लस में टू एक्स। देखिए मैंने पहले एक्स से किया, इन तीनों को हमने कर दिया मल्टीप्लाई किसके, किससे, एक्स से कर दिया, तो ये आ गया। अब इसके बाद में हम करते हैं माइनस थ्री से इस कंप्लीट को, तो कितना आएगा, माइनस का थ्री एक्स स्क्वेयर आ गया और minus sorry minus minus plus हो गया मल्टीप्लाई होकर के, प्लस का नाइन एक्स के इक्वल आ गया और ये आएगा माइनस का सिक्स के इक्वल, ये आ गया। इज इक्वल टू में है टू अपॉन थ्री, ये आ गया। अब यहां से क्या करें, इसको लिखेंगे हम as it is two x minus four और अपॉन में कितना आएगा, यहां से देखिए एक्स क्यूब एक ही है तो एक्स क्यूब को as it is x cube लिखेंगे, एक्स स्क्वायर के दो हैं, माइनस का थ्री और माइनस का थ्री, कितना हो गया माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर के इक्वल। अब एक्स के उठाते हैं, एक्स का नाइन एक्स है एंड टू एक्स है, कितने हो गए प्लस का इलेवन एक्स के इक्वल। उसके बाद कितना है माइनस का सिक्स है तो माइनस का सिक्स लिखेंगे, इज इक्वल टू में कितना टू अपॉन थ्री ये लिखेंगे। यहां से क्या आएगा, थ्री जो है मल्टीप्लाई में चला जाएगा इसके और टू है इसके मल्टीप्लाई में चला जाएगा। देखिए थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, थ्री टू जा सिक्स एक्स आएगा और माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व, इज इक्वल टू में देखिए टू से इसको कंप्लीट को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा टू एक्स क्यूब आएगा और माइनस में आएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर के इक्वल और प्लस में आएगा इलेवन टू जा ट्वेंटी टू एक्स और माइनस में सिक्स टू जा ट्वेल्व, ये आ गया। अब यहां से क्या करें, एक तरफ कर लेते हैं कंप्लीट को, तो कितना आएगा टू एक्स क्यूब आ गया। उसके बाद एक्स स्क्वायर को माइनस का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर एक ही है। उसके बाद देखिए एक्स वालों को करेंगे सिक्स एक्स को इधर लेके आएंगे तो माइनस होगा, तो माइनस का कितना, सॉरी प्लस का कितना बचेगा, प्लस का बचेगा सिक्सटीन एक्स बचेगा। अब देखिए माइनस का ट्वेल्व इधर और माइनस ये उधर जाकर के प्लस का ट्वेल्व होगा और दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि अब कुछ भी नहीं बचा, इज इक्वल टू में जीरो हो गया। अब क्या करें, इसमें से हम कितना कॉमन ले सकते हैं, इसमें से हम कॉमन ले सकते हैं टू एक्स कॉमन ले सकते हैं। अंदर कितना बचेगा, अंदर बचेगा एक्स स्क्वायर और यहां कितना बचा माइनस का सिक्स एक्स बच गया और यहां बच गया प्लस का एट, एट बच गया, इज इक्वल टू में जीरो, ये हो गया।
अब यहाँ से देखिए क्या बना, एक तो हम two x is equal to zero रख सकते हैं, तो x is equal to कितना आ गया, जीरो के इक्वल। देखिए जीरो के डिवाइड में जाएगा टू तो कितना हो जाएगा, जीरो। अब दूसरा इस कंप्लीट को हम रखेंगे जीरो के इक्वल, क्या आएगा, x square minus six x plus eight is equal to zero. ये Quadratic Equation बन गई, इसको हम सोल्व करेंगे। देखिए हमें ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लाई बने किसके इक्वल, एट एक्स स्क्वायर के इक्वल, और जिनको हम सम करें तो कितना बने, माइनस का सिक्स एक्स के इक्वल। तो क्या बनेंगे वो नंबर, तो वो बन जाएंगे देखिए माइनस का बनेगा फोर एक्स और माइनस का ही बनेगा टू एक्स। इनको हम सम करेंगे तो माइनस का सिक्स एक्स बनेगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो एट एक्स स्क्वायर के इक्वल बनेगा। तो अब देखिए फर्स्ट टू टर्म में से कॉमन लेते हैं, कितना आएगा, एक्स आएगा, तो अंदर बचा एक्स माइनस फोर। अब सेकंड टू जो दो बच गई इनमें से कितना कॉमन आएगा, इसमें से आएगा माइनस का टू कॉमन, अंदर बचेगा x minus four is equal to में जीरो। अब यहां से कितना बनेगा, ये बनेगा देखिए कॉमन कितना लें, एक्स माइनस फोर और अंदर कितना बचा एक्स माइनस टू, ये बच गया इज इक्वल टू में जीरो। अब हम कंपेयर करेंगे, जीरो के इक्वल रखेंगे तो x minus four is equal to zero आएगा और x minus two is equal to zero आएगा। यहां से x इज इक्वल टू आएगा फोर के इक्वल और यहां से x इज इक्वल टू आएगा टू के इक्वल। लेकिन क्वेश्चन में क्या दे रखा था, x is not equal to किसके, one two and three. One ना तो वन के इक्वल होगा ना टू के और ना थ्री के। तो यहां से x की तीन वैल्यू निकली है, x is equal to zero वो तो मान्य हो गई, सही है। दूसरी देखिए x is equal to four वो भी मान्य हो गई, और तीसरी आगे x is equal to two जो कि यहां कह रहा है कि x जो है ना नॉट इक्वल होगा किसके, टू के, तो वो हम नहीं लेंगे, केवल दो ही वैल्यू लेंगे, x is equal to zero और x is equal to four. ये हमारा आंसर हो गया। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर इसका क्वेश्चन नंबर फोर का एट्थ पार्ट लेकर के। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and take care दोस्तों।